नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है lava Z50 mobile और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पे network problem को कैसे फिक्स कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्किंग से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो, तो आपके पास lava से lava के अलावा कोई भी मोबाइल है तब भी आप इसमें इसी टाइप से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चले जाना है सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे चले जाएंगे सिस्टम पे। तो सिस्टम पे जाने के बाद यहाँ पे आप रीसेट ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे जाके आप reset wifi mobile and Bluetooth पे क्लिक करेंगे। तो पहले यहाँ पे आपको इसकी सेटिंग रीसेट कर देनी है, जो भी आपने पैटर्न लॉक लगा रखा है वो आप लगा देंगे और रीसेट सेटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे आपको रीसेट सेटिंग पे एक बार क्लिक करना है। तो आपकी सेटिंग यहाँ पे रीसेट हो चुकी है और इसके बाद जाके आपको नेटवर्किंग से रिलेटेड सेटिंग कर लेनी है अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चले जाना है बैक और यहाँ पे सबसे ऊपर चले जाएंगे नेटवर्क एंड इंटरनेट पे। तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे और मोबाइल नेटवर्क पे एक बार क्लिक कर लेंगे। तो आप यहाँ पे जाएंगे तो सबसे पहले अगर जिस एरिया में अगर आपका नेटवर्क नहीं आ रहा है तो वहाँ पे आप एक बार इसे ऑन करेंगे डेटा रोमिंग को और ओके कर देंगे। तो वहाँ पे जो भी नेटवर्क अवेलेबल होगा वो आपका आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे क्लिक करना है और इसको यहाँ पे आप सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है इस पे क्लिक रहने देना है और इसके बाद कैंसिल कर देंगे। और इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे इन्हेंस four G L T mode का ऑप्शन आ, आ जाता है आपका। आप इसे क्लिक करके ऑन कर देंगे। इससे आपकी जो वॉइस कॉल है वो इम्प्रूव हो जाएगी, कम्युनिकेशन जो आपकी कॉल ड्रॉपिंग वगैरह की समस्या होती है वो नहीं आएगी, ठीक है। आप इसे ऑन रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और एक्सेस पॉइंट नेम पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अगर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, नहीं आ रहा है इंटरनेट, तो यहाँ पे एक बार आप ऐसे क्लिक करेंगे थ्री डॉट पे और रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे ऐसे करके क्लिक कर देंगे एक बार। तो यहाँ पे आप अपना ए पी एन भी रीसेट कर सकते हैं और इसके बाद बैक कर देंगे और यहाँ पे नेटवर्क ऑपरेटर्स पे एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एरिया वाइज नेटवर्क ये सर्च कर लेगा और जो भी आपका नेटवर्क होगा उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे नेटवर्क की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।